नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे प्यारे से परिवार हिस्ट्री अपडेट में। आज हम बात करेंगे नागा साधुओं के द्वारा लड़ा गया वो ऐतिहासिक युद्ध के बारे में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आपको अगर ऐसा लगता है कि हमारे संत समाज ने भारत माता के लिए कोई लड़ाई नहीं लड़ी है तो आपकी यह बहुत बड़ी भूल है। वैसे इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, क्योंकि भारतीय इतिहास से न जाने क्यों नागा साधुओं का युद्ध हटा दिया गया। नागा साधुओं का युद्ध जिसमें भारत माता की रक्षा के लिए दो हज़ार sadhu sant तो शहीद हो गए थे, लेकिन दुश्मन को चार कदम भी आगे नहीं बढ़ने दिया। तब नागा साधुओं के एक हाथ में तलवार थी तो दूसरे हाथ में शास्त्र थे। संतों को धर्म भी बचाना था और देश भी बचाना था। नागा साधुओं का युद्ध उस वक्त अफगानी शासक अगर आगे बढ़ जाते लाखों हिंदुओं का कत्लेआम हो सकता था, हिंदू मंदिर तोड़ दिए जाते थे। लेकिन हर साधु ने अपनी बहादुरी का परिचय दिया और मरने से पहले एक एक साधु ने सैकड़ों दुश्मनों को धूल में मिला दिया था। जब काबुल और बलूचिस्तान की ओर से आक्रमण कर मुसलमान जोधपुर पर आए तो चारों तरफ हाहाकार था। मंदिर तोड़े जा रहे थे और कत्लेआम हो रहा था। मुस्लिम शासकों ने हर व्यक्ति पर भारी कर लगा दिया। तब अटल सन्यासियों ने मुस्लिमों को परास्त किया था। वैसे यह नागा साधुओं का युद्ध इतना छोटा था कि किसी की भी इस पर नज़र नहीं पड़ती है। इसके बाद क्रूर अहमद शाह अब्दाली ने साधु संतों और वह भी नागा साधुओं से युद्ध लड़ा। वह युद्ध हर भारतीयों को मालूम होना चाहिए था। वैसे आपको बता दें कि दशनामी अखाड़ों का जन्म ही धर्म और देश की रक्षा करने के लिए ही हुआ था। मुस्लिम शासक एक के बाद एक भारत पर आक्रमण कर रहे थे और लोगों पर जुल्म कर रहे थे। तब साधु संतों ने हथियार उठा लिए थे। ऐसा ही कुछ तब हुआ था जब अहमद शाह अब्दाली दिल्ली और मथुरा पर आक्रमण करता हुआ गोकुल तक आ गया था। लोगों को काटा जा रहा था, महिलाओं के साथ बलात्कार हो रहे थे, बच्चे देश के बाहर बेचे जा रहे थे। तभी गोकुल में अहमद शाह अब्दाली का सामना नागा साधुओं से हो जाता है। पाँच हजार साधुओं की सेना कई हजार सैनिकों से लड़ गई थी। पहले तो अब्दाली साधुओं को मजाक में ले रहा था, किंतु तभी अब्दाली को एहसास हो गया था कि यह साधु अपनी भारत माता के लिए जान तक दे सकते हैं। इस युद्ध में दो हजार naga sadhu वीरगति को प्राप्त हुए थे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह रही कि दुश्मन की सेना चार कदम भी आगे नहीं बढ़ा पाई। जो जहां था वहीं ढेर कर दिया गया था और बाकी पीछे हटकर भाग गए थे।
तब से कई मुस्लिम शासक जब ये सुनते थे कि युद्ध में naga sadhu भाग ले रहे थे तो वे लड़ते ही नहीं थे। देश का सबसे बड़ा दुर्भाग्य कुछ नहीं है कि आज हम दुश्मन औरंगजेब को याद करते हैं, जहांगीर को सपनों में देखते हैं, ऐसे भारतीय वीर योद्धाओं के बारे में कुछ नहीं जानते जो देश और धर्म की शान है। तो इस प्रकार से साधु संतों ने देश की आज़ादी के लिए कई युद्ध लड़े हैं और अपनी कुर्बानियां दी हैं। आशा है कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ऐसे और ऐतिहासिक वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद।